हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ टेक्नो की तरफ से एक नया बजट स्मार्टफोन जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया टेक्नो ने इंडिया के अंदर, जो आपको काफ़ी कम प्राइस में मिल जाता है, Tecno का स्पार्क 10C। तो दोस्तों ये आपको मिलता है ग्यारह हज़ार का, रेट इसका काफ़ी कम है। इस वीडियो में मैं इसके unboxing करके आपको दिखाऊंगा इसके अंदर आपको features कैसे मिलते हैं और आपको इसको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, लाइक भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बॉक्स पे रेट तो ज़्यादा है दोस्तों, साढ़े बारह हज़ार, लेकिन ग्यारह हज़ार का आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। बाकी ऑनलाइन आपको कुछ भी खरीदना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट में भी लिंक है, वहाँ से जाके दोस्तों परचेस करिएगा। थोड़ी सी जो है फ़ायदा हमें भी हो जाएगा, आपका कोई नुकसान नहीं है लेकिन उसमें। चलिए अब इसको अनबॉक्स करते हैं। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है, उसके बाद कुछ यूज़र मैनुअल हैं, एक कवर दिया गया है दोस्तों, ट्रांसपेरेंट कवर मिल जाता है, टाइप सी केबल दी गई है और केबल की क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। तो कुछ इस तरीके से आपको वाइट कलर में केबल दी गई है। लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि एक दोस्तों 18 वॉट का चार्जर है। तो चार्जर आपको जो है फास्ट मिल जाता है, रेट के हिसाब से नॉर्मली दिया गया है। ऐसे चार्जर आपको जो है आठ नौ हज़ार के फ़ोन्स में भी आजकल देखने को मिल जाते हैं। अगर 33 वॉट का चार्जर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। तो बॉक्स के कंटेंट्स फिर भी देखा जाए तो दोस्तों रेट के हिसाब से आपको फिर भी सही मिल जाते हैं। चार्जर फास्ट भी है, टाइप सी केबल भी है और कवर भी दिया गया है बॉक्स के अंदर। तो इस चीज़ में तो ये काफ़ी बढ़िया है। बाकी एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बॉक्स में मिल जाती है जिसको इग्नोर नहीं करना चाहिए, कई बार पंगा पड़ जाता है इसकी वजह से, एक सिम इजेक्टर टूल भी है। तो दोस्तों अब बात करें डिज़ाइन के बारे में, तो डिज़ाइन देखते ही दोस्तों आपको लगेगा ये तो बिल्कुल आईफोन 14 प्रो मैक्स, 13 प्रो मैक्स, चलो वो तो छोड़ो, 13 प्रो मैक्स, 14 प्रो मैक्स में भी क्या कैमरा होगा, कितना बड़ा कैमरा होगा जो आपको इसके अंदर टेक्नो के स्पार्क 10C में मिलता है। मतलब कैमरे का मॉड्यूल इससे बड़ा जो है दोस्तों किसी भी बजट फ़ोन में हमने आज तक नहीं देखा। कुछ इस तरीके से बहुत ही बड़े बड़े साइज़ में आपको कैमरे दिए गए हैं। हालांकि ये चलने में कैसे हैं, क्वालिटी कैसे मिलती है उसको हम अभी टेस्ट करेंगे। बाकी दोस्तों डिज़ाइन तो इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है, बिल्कुल वही आईफोन वाला लुक है दोस्तों, वही तीन कैमरे दिए गए हैं। हालांकि कैमरे दो हैं, तीसरे में जो है आपको बीच वाले कैमरे के अंदर जो डिज़ाइन मिलता है उसमें फ्लैश लाइट है, लेकिन दोस्तों डिज़ाइन कुछ इसी तरीके से है और बहुत ज़्यादा ग्लॉसी है। लाइट की रिफ्लेक्शन बहुत ही कमाल की देखने को मिल रही है, मतलब मिरर टाइप का लुक है, पूरा शीशे की तरीके से बैक पैनल मिलता है, हालांकि है प्लास्टिक के टाइप का, जिस पे स्क्रैचेस भी आसानी से आ जाएंगे। मैं अभी आपको दिखाता हूँ दोस्तों। बाकी दोस्तों क्वालिटी जो है कुछ इस तरीके से ही आपको मिलती है। क्वालिटी तो मुझे थोड़ी एवरेज ही लगी इसकी, क्योंकि स्क्रैचेस वगैरह फिंगरप्रिंट्स वगैरह एकदम भर भर के आ रहे हैं इसके बैक पैनल पे। बाकी लुक वाइज देखा जाए तो दोस्तों वही आईफोन के मज़े आप ग्यारह हज़ार में ले सकते हैं। मतलब अगर आपको चमकाने के लिए फ़ोन खरीदना है तो इससे बढ़िया तो कोई फ़ोन हो ही नहीं सकता, क्योंकि अब ग्यारह हज़ार में आईफोन 14 प्रो मैक्स से भी बड़ा कैमरा मिल जाता है उसी डिज़ाइन में, तो मतलब देखने वाला लगेगा। कवर लगा के तो दोस्तों बिल्कुल आईफोन वाली फील आ रही है इसके अंदर। तो वैसे सही कुछ आपको पैटर्न देखने को मिलता है। डिस्प्ले साइज़ जो इसके अंदर आपको मिलता है साढ़े छः इंच से थोड़ा सा और बड़ा ही दिया गया है, लेकिन इसके अंदर आपको I P S H D plus ही डिस्प्ले मिलती है, full H D plus display नहीं दी गई। तो इसके अंदर मुझे दूसरी कमी लगी, अगर full H D plus display होती तो काफ़ी बढ़िया रहता। बाकी कलर्स वगैरह कैसे हैं मैं आपको दिखा देता हूँ डिस्प्ले के। और दोस्तों देखिए इसका ये दूसरा कलर जो बिल्कुल ही 13 प्रो मैक्स की तरह लगता है, और इस पर स्क्रैचेस भी देख सकते हैं आप कितने ज़्यादा आ गए। तो बिना कवर के अगर आपने इस फ़ोन को चला लिया ना तो मतलब इसकी धज्जियाँ ही उड़ जाएंगी।
होलसेल में आपको स्क्रैचेस देखने को मिलेंगे और फिंगरप्रिंट्स वगैरह भी आप देख सकते हैं। तो डिज़ाइन की क्वालिटी को लेकर तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा डाउन ही है। इसी के साथ दोस्तों डिस्प्ले के आपको कलर्स कैसे मिलते हैं, यूज़र इंटरफेस कैसा मिलता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है, आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। थोड़ा एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस तो इसके अंदर आपको दी गई हैं, उनको आप जो है अनइंस्टॉल कर दिएगा। बाकी डिस्प्ले के अंदर आपको रिफ्रेश रेट कितना मिलता है उसको चेकआउट कर लेते हैं। तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। तो रिफ्रेश रेट इसके अंदर ज़्यादा है तो दोस्तों चलाने में स्मूथनेस आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इस बजट के अंदर आपको ज़्यादातर फ़ोन्स में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो वो चीज़ काफ़ी बढ़िया है। बस अगर full H D plus display भी होती तो काफ़ी बढ़िया रहता, लेकिन दोस्तों I P S H D plus ही दी गई है। अब कलर्स वगैरह कैसे हैं, आपको दिक्कत होगी इसके अंदर या फिर नहीं, तो दोस्तों मैं आपको करीब से जो है इसकी डिस्प्ले की ब्राइटनेस बिल्कुल फुल करके मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर आपको जो है डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी दी गई है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले का जो डिज़ाइन मिलता है वो तो मिलता है नॉच वाला, वी शेप में कुछ इस तरीके से नॉच दी गई है। बाकी डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो आपको थोड़ी नॉर्मल मिलती है, लेकिन कलर्स वगैरह जो आपको मिलते हैं वो आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों आपको वैसे कोई खास प्रॉब्लम नहीं होने वाली। डिस्प्ले की जो क्वालिटी आपको रेट के हिसाब से काफ़ी सही मिल जाती है इसके अंदर। तो कलर्स वगैरह भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, डिज़ाइन भी आपको ठीक ठाक मिल जाता है। अगर पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे इस तरफ दी गई है और दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं इसके अंदर आप। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, इसके अंदर डेडिकेटेड सिम स्लॉट मिल जाता है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है, टाइप सी पोर्ट है। और दोस्तों ये एक फोर जी स्मार्टफोन है, फाइव जी नहीं है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर का बटन है। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों इसमें आपको साइड में ही दिया गया है पावर के बटन के अंदर, तो साइड में मिल जाता है। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। अब आती है सबसे मेन चीज़ की बारी। इसके अंदर आपको जो रैम और स्टोरेज मिलती है वो मिलती है आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज। तो दोस्तों ग्यारह हज़ार में इसमें आपको आठ जी बी रैम दी गई है, एट जी बी, और दोस्तों one twenty eight G B internal storage मिलती है। तो ये चीज़ तो बहुत ही कमाल की है इसके अंदर। और आठ जी बी रैम और एक्सटेंड कर सकते हैं आप तो सोलह जी बी रैम हो जाएगी, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज। तो ये चीज़ तो बहुत ही ज़्यादा कमाल की है इसमें। चलिए अब दोस्तों इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का कौन सा वर्जन मिलता है उसको चेक कर लेते हैं। तो इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का ट्वेल्व वर्जन ही दिया गया है। उम्मीद करते हैं इसके अंदर आपको अपडेट भी जल्दी देखने को मिल जाए। अगर अपडेटेड वर्जन थर्टीन होता तो काफ़ी बढ़िया रहता, तो वो चीज़ थोड़ी आपको नॉर्मली देखने को मिलती है। चलिए अब इसको रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं जो है दोस्तों इसके अंदर आपको जो स्पीड मिलती है वो कैसी मिलती है, डे टू डे यूज़ के अंदर आपको दिक्कत होगी या फिर नहीं। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो है रीस्टार्ट जो है कुछ इस तरीके से आपको ऑप्शन मिलता है। पावर का बटन आप लॉन्ग प्रेस करेंगे, आजकल वैसे जो है पैटर्न्स काफ़ी चेंज हो रहे हैं, किसी में वॉल्यूम के अप बटन को और पावर के बटन को साथ में प्रेस करना पड़ता है, कई बार जो है लॉन्ग प्रेस करना पड़ता है। तो इसमें तो पावर का बटन ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे आपको ऑप्शन मिल जाएगा। रीस्टार्ट कर देते हैं। बात करें दोस्तों इसकी बैटरी के बारे में, तो बैटरी इसके अंदर आपको दी गई है दोस्तों पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करें इसके प्रोसेसर को लेकर, तो इसके अंदर आपको जो है प्रोसेसर जो है थोड़ा नॉर्मली देखने को मिलता है, इतना बढ़िया भी प्रोसेसर इसके अंदर आपको नहीं दिया गया कि अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, गेमिंग आपको ज़्यादा करनी है, तो आपको इस बजट के अंदर और दूसरे स्मार्टफोन्स भी देखने को मिल जाते हैं ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर के साथ। ये फ़ोन जो है दोस्तों नॉर्मल यूज़ के हिसाब से काफ़ी सही है।
जैसे आप एक डे टू डे यूज़र हैं दोस्तों, आपको व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह यूज़ करना है, गेमिंग वगैरह आपको नहीं करनी तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी अगर आपको गेमिंग ज़्यादा करनी है, मल्टीटास्किंग बहुत ज़्यादा करनी है तो दोस्तों आप इस बजट के अंदर और दूसरे स्मार्टफोन्स भी ज़रूर देखिएगा। चैनल के अंदर बहुत सारी वीडियोज़ हैं तो उनको भी ज़रूर देखिएगा। रीस्टार्ट टेस्ट के अंदर दोस्तों इसने कुछ इस तरीके से इतना टाइम लिया। अब देखते हैं एप्लीकेशंस कितनी देर में जो है लोड होती हैं और जो है लैग टाइप का इसके अंदर आपको देखने को मिलता है। तो स्पीड तो आपको नॉर्मली देखने को मिलती है। फिर दोस्तों मैं आपसे वही कहूँगा, नॉर्मल यूज़ के अंदर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। डे टू डे यूज़ के अंदर ऐप्स वगैरह दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी जल्दी से ओपन हो रही हैं, तो वैसी कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ये काफ़ी सही है। इसके अलावा दोस्तों बात करें अब इसके कैमरे के बारे में, तो अब दोस्तों नंबर से डिज़ाइन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्या जो मतलब इसमें साइज़ ने तो आईफोन 13 प्रो 14 प्रो मैक्स को भी फेल कर दिया, लेकिन क्वालिटी की बात करें तो दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है ना वो मुझे इसके अंदर नॉर्मली लगी। कलर्स वगैरह आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों पोर्ट्रेट मोड के अंदर जो है क्वालिटी फ़ोटोज़ की वो मुझे थोड़ी इसके अंदर एवरेज ही देखने को मिली, तो नॉर्मल कैमरा आपको मिलता है तो वो चीज़ भी आपको एवरेज ही देखने को मिलती है। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोस्तों टेक्नो के स्पार्क 10c के अंदर। चलिए बात करते हैं दोस्तों सबसे मेन चीज़, आपको इसको खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए। देखिए कुछ चीज़ें इसमें बहुत ही कमाल की हैं और कुछ चीज़ें आपको एवरेज भी मिलती हैं। तो मैटर ये करता है कि आपकी जो ज़रूरत की चीज़ है वो इसके अंदर बढ़िया या फिर नहीं। तो दोस्तों देखिए सबसे पहली चीज़ तो बढ़िया इसमें ये, इसका प्राइस जो है आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है ग्यारह हज़ार। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है, अगर आपका बजट इतना ही है तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज बहुत ही कमाल की मिलती है, तो वो चीज़ भी काफ़ी बढ़िया। रैम और स्टोरेज आपको ज़्यादा चाहिए तो आप इसको खरीद सकते हैं। तीसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले के कलर्स वगैरह काफ़ी सही मिल जाते हैं फिर भी, और दोस्तों नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी है, तो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी है, स्मूथनेस आपको मिल जाती है। चौथा इसके अंदर दोस्तों आपको जो बैटरी मिलती है वो सही मिल जाती है, और इसका डिज़ाइन जो है लुक वाइज तो बहुत ही कमाल का है दोस्तों, मतलब आईफोन वाली फील आपको काफ़ी कम बजट में मिल जाएगी। तो ये सारी खूबियाँ ऐसी हैं जिनकी वजह से आप इसको खरीद सकते हैं। बाकी जो चीज़ें मुझे इसके अंदर एवरेज लगी, एक तो ये दोस्तों इसके अंदर आपको जो कैमरे की परफॉर्मेंस मिलती है नॉर्मली मिलती है, तो आप जो है बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा। दूसरा इसके अंदर आपको जो है प्रोसेसर और भी ज़्यादा बेटर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता, नॉर्मल यूज़ के हिसाब से मिलता है, तो ये चीज़ थोड़ी आपको जो है नॉर्मल देखने को मिलती है। अब अगर आपको गेम वगैरह ही खेलना है तो आप दूसरा फ़ोन देख सकते हैं, और कैमरे की वजह से ही फ़ोन खरीदना है तो भी आप दूसरा फ़ोन देखिएगा। बाकी दोस्तों सारी चीज़ें इसके अंदर, ये सारी चीज़ों पाँच छः चीज़ें जो हैं वो काफ़ी बढ़िया ही हैं। आपको फिर भी दोस्तों टेक्नो का ये स्पार्क 10c कैसा लगा कैसा नहीं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आईफोन की वजह से दोस्तों ये अच्छा लगा या फिर नहीं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। वीडियो हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। और आप ऑनलाइन जो है कुछ भी खरीदें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके जो है दोस्तों ज़रूर खरीदिएगा। चाहे आप कोई भी स्मार्टफोन खरीदें या फिर कोई गैजेट या फिर कुछ और चीज़ भी, तो उस लिंक से खरीदिएगा, थोड़ा सा हमारा भी बेनिफिट हो जाएगा और आपका कोई लॉस नहीं होगा उसमें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।